दोस्तों, आपने दाल तो कई बार और कई तरीके से बनाई होगी, लेकिन आज मैं जो दाल की रेसिपी लेके आई हूँ, यकीन मानिए आप सारे तरीके भूल जाएँगे। और इतनी ज़्यादा हेल्दी तरीके से ये दाल बनेगी ना, आप हर बार इसी तरीके से बनाना चाहेंगे। और बनाने का तरीका बिल्कुल ही सिंपल है। हेलो दोस्तों, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो रेसिपी बनाने के लिए हम यहाँ पे ले रहे हैं चने और मसूर की दाल। तो दोस्तों, हम यहाँ पे एक कटोरी चने की दाल को लिए हैं। दाल तड़का बनाने के लिए बहुत अच्छी दाल है। साथ ही हम यहाँ पे ले रहे हैं मसूर की दाल। तो एक कटोरी हम चने की दाल को लिए हैं और आधी कटोरी मसूर की दाल को लिए हैं। दोस्तों, अब हम आप यहाँ पे दाल की क्वांटिटी को अपने हिसाब से रख सकते हैं। इन दोनों दालों को पहले अच्छी तरीके से हाथों से मलमल के इसे साफ़ कर लेंगे, क्योंकि दाल में बहुत सारे डस्ट और पॉलिश रहते हैं। उसे हम अच्छी तरीके से हाथों से मलमल के हम साफ़ कर लेते हैं और दाल के सभी गंदे पानी को हम फेंक देंगे। दोस्तों, यहाँ पे हमारा दाल अच्छी तरीके से साफ़ हो चुका है। हम दो से तीन बार साफ़ कर लिए हैं और इसमें पानी डाल के हम 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे हम एक गाजर लिए हैं। इसे भी छिलके हटाकर हम अच्छे तरीके से वॉश कर लिए हैं। अब गाजर के बिल्कुल छोटे छोटे पीस हम काट लेते हैं। दोस्तों, अब आप यहाँ पे अपने हिसाब से कोई सा भी सब्जियाँ को ले सकते हैं। अब हम यहाँ पे गाजर के छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं और इसे एक प्लेट में रख लेंगे और साथ ही और सारी सब्जियों को हम काट कर लेते हैं। दोस्तों, अब हम यहाँ पे एक मीडियम साइज़ के टमाटर को लिए हैं। इसे हम लंबे लंबे स्लाइस में कट कर लेते हैं। दोस्तों, इन सब सब्जियों का टेस्ट हमारे दाल में काफ़ी अच्छा आएगा। तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। साथ ही हम एक मीडियम साइज़ का लंबे लंबे स्लाइस में प्याज को कट कर लिए हैं। दोस्तों, आप यहाँ पे अपने हिसाब से सब्ज़ी को कम या ज़्यादा ले सकते हैं। दस मिनट हो चुके हैं। अब हम इन दाल को हम एक प्रेशर कुकर में डालते हैं। सच मानिए दोस्तों, ये रेसिपी आपके घर में सभी को बहुत पसंद आएँगी। हम यहाँ पे दोस्तों सारे कटे हुए सब्जियों को हम इस दाल में एक एक करके ऐड कर लेंगे। तो दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है, मेरी ये रेसिपी यदि आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें और मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों, मेरे पास थोड़े से शिमला मिर्च बचे हुए थे, इन्हें भी हम अच्छी तरह साफ़ करके बारीक कट के दाल में ऐड कर लेते हैं। और तीखे के लिए हम यहाँ पे दो हरी मिर्च डाल रहे हैं। अब ऐड करेंगे यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद साथ ही ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने के बाद अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे दो गिलास के करीब पानी को।
और कुकर की ढक्कन बंद करके मीडियम टू हाई फ्लेम पे तीन विसिल आने तक हम इसे पका लेंगे। देख सकते हैं दोस्तों, हमारा दाल अब पक के रेडी हो चुका है। इसे हम एक चम्मच की मदद से इस तरह से दाल को मिक्स कर लेते हैं। हमें दाल को ज़्यादा मिक्स नहीं करना है, बिल्कुल हाथ के हाथों से इस तरह चलाते हुए मिक्स करना है। दोस्तों, यहाँ पे हमारा मसूर दाल जो है अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है और चना दाल बिल्कुल खड़े खड़े दिखाई दे रहे हैं। इससे हमारा दाल तड़का देखने में काफ़ी यमी लगेगा। चलते हैं दोस्तों, दाल में हम तड़का लगा लेते हैं। तड़का लगाने के लिए अब हम यहाँ पे गैस पे एक तड़का पैन को रखे हैं। उसमें दो चम्मच के करीब सरसों का तेल को डाले हैं। साथ ही डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा, दो सूखी लाल मिर्च, थोड़ी सी हींग और आधी छोटी चम्मच के करीब शिमला लाल मिर्च का पाउडर। तो चलिए दोस्तों, दाल में अब हम तड़का लगा लेते हैं। ये काफ़ी सिंपल और हेल्दी रेसिपी है दोस्तों। इसे आप लंच में चावल के साथ या रोटी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। और साथ ही डालेंगे बारीक कटी हुई धनिया पत्ती और इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा दाल तड़का बनके रेडी हो चुका है। तो दोस्तों, मेरी ये रेसिपी यदि पसंद आए आपको तो मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल पे नए आए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। अब सर्व करने के टाइम हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच के करीब देसी घी। तो दोस्तों, आप भी अपने घर में इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और मिलते हैं नई रेसिपी में। Thanks for watching.